नमस्ते दोस्तों, जोहार। मैं अनिमेश सर आप सभी का Abhishek Chakraborty यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत करता हूं। क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स के डिमांड को देखते हुए मैं आज इस वीडियो के माध्यम से क्लास ट्वेल्थ के English Core के फ्लैमिंगो बुक से पोएट्री सेक्शन के पोएम 1 my mother eight 66 के top 15 important exam related MCQ type questions करवाने वाला हूं। ताई मानिए बहुत सारे क्वेश्चंस एग्जाम में यहीं से देखने को मिलेंगे। इससे पहले के वीडियोस में मैंने फ्लैमिंगो बुक से प्रोज सेक्शन के तीन chapters the last lesson, lost spring और डीप वाटर को अच्छे से समझा दिया हूं और उन सभी चैप्टर्स के top 2020 important exam related MCQ type questions करवा दिया हूं। जो भी स्टूडेंट्स उन तीनों इंपॉर्टेंट वीडियोस को नहीं देखे हैं, इस वीडियो के अंत के बाद आप लोग उन तीनों वीडियोस को देख लीजिएगा। आप लोगों के लिए बहुत ही ज्यादा फायदेमंद साबित होगी, क्योंकि मैं लाइव आकर आप लोगों का टेस्ट लेने वाला हूं दोस्तों, इसलिए आप लोग अच्छे से तैयार हो जाइए। संडे सात बजे आप लोगों के लिए मैं लाइव आने वाला हूं एग्जाम रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ। ठीक है दोस्तों, ये सारे क्वेश्चंस आपके टेस्ट लिए जाने वाले हैं संडे सात बजे। याद रखिएगा, संडे सात बजे मैं आप लोगों के लिए लाइव आने वाला हूं, आप लोगों से टेस्ट लेने वाला हूं। ठीक है, तो जल्दी से दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि एक एक नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को भी शेयर करें ताकि ज्यादा से ज्यादा दोस्त इस टेस्ट में जुड़ सके। सबको इन्फॉर्म कर दीजिए दोस्तों कि आप लोगों के लिए अनिमेश सर इस संडे लाइव आने वाले हैं। ठीक है दोस्तों, शाम सात बजे, कब दोस्तों? संडे शाम सात बजे आप लोगों के लिए मैं लाइव टेस्ट लेने वाला हूं दोस्तों। सब सही आंसर्स देने के लिए तैयार हो जाइए इस संडे शाम सात बजे। ठीक है दोस्तों, तो चलिए दोस्तों बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों डायरेक्ट एमसीक्यू टाइप क्वेश्चंस बताने से पहले इस पोएम के बारे में कुछ मेजर पॉइंट्स को जान लेते हैं ताकि एमसीक्यू टाइप क्वेश्चंस में आप लोगों को हेल्प मिल सके। दोस्तों सबसे पहले मैं बता देता हूं, ये जो पोएम है my mother eight 66, इनके पोएट का नाम है दोस्तों कमला दास। कौन है दोस्तों? कमला दास। ठीक है, चलिए कुछ मेजर पॉइंट्स है दोस्तों उनको जान लेते हैं। ठीक है, पॉइंट नंबर वन क्या लिखा है दोस्तों? The poet is driving from her parents home to the Cochin airport. याद रखिएगा, ये जो कवित्री है कमला दास, वो अपने माता पिता के घर से कोचिन हवाई अड्डे के लिए गाड़ी चला रही है दोस्तों। याद रखिएगा, कहां से? अपने माता पिता के घर से, और कहां के लिए दोस्तों? याद रखिएगा कोचिन एयरपोर्ट के लिए, कोचिन हवाई अड्डे के लिए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पॉइंट की ओर बढ़ते हैं। पॉइंट नंबर टू क्या लिखा है दोस्तों? Her mother who is 66 years old is sitting beside her. उसकी मम्मी जो छियासठ साल की है उसके पास बैठी हुई है। याद रखिएगा दोस्तों, उनकी मम्मी का उम्र कितना हो रहा है दोस्तों? छियासठ साल, 66 इयर्स ओल्ड। इसलिए पोएम का नाम रखा गया है my mother eight 66। उनके मम्मी का उम्र कितना हो रहा है दोस्तों? छियासठ साल, जो उनके बगल में उनके साथ बैठी हुई है दोस्तों। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पॉइंट की ओर बढ़ते हैं। पॉइंट नंबर थ्री देख सकते हैं क्या लिखा हुआ है। The old lady is dozing with her mouth open. याद रखिए, ये जो बूढ़ी लेडी है मुंह खोलकर झपकी ले रही है दोस्तों। ठीक है, जिसको शॉर्ट नैप के नाम से भी जाना जाता है, हल्की सी झपकी दोस्तों, याद रखिएगा मुंह खोलकर। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पॉइंट की ओर बढ़ते हैं। पॉइंट नंबर फोर क्या लिखा हुआ है?
Her face looks pale and faded like ash, उनका चेहरा राख की तरह पीला और मुरझाया हुआ दिखता है दोस्तों, ठीक है। जैसे बूढ़ी औरत का क्या हो जाता है, चेहरा पीला पड़ जाता है, मुरझा जाता है, उस तरह लग रहा है, ठीक है। पॉइंट नंबर फाइव देख सकते हैं क्या लिखा हुआ दोस्तों, it looks lifeless like a dead body, ठीक है, it looks lifeless like a dead body, यह मृत शरीर जो लाश की तरह निर्जीव दिखाई देता है दोस्तों, याद रखिएगा, ठीक है। कॉर्प्स मतलब दोस्तों लाश, याद रखिएगा, कॉर्प्स मींस लाश होता है, ठीक है। आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कॉर्प्स मींस क्या होता है दोस्तों, डेड बॉडी, ठीक है, लाश, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट की ओर बढ़ते हैं। पॉइंट नंबर सिक्स क्या लिखा हुआ, it arouses pain in the poet's heart, यह कवित्री के दिल यानी हृदय में पीड़ा यानी दुख पहुंचाता है, ठीक है। उनके मम्मी को देखकर, उनकी इस हालत को देखकर कवित्री के मन में क्या होता है दोस्तों, दिल में ठेस पहुंचती है, दुखी हो जाता है दोस्तों, याद रखिएगा, ठीक है। पॉइंट नंबर सेवन देख सकते हैं दोस्तों क्या लिखा हुआ है, the poet turned away her attention from her mother and looks outside, ठीक है। कवित्री ने अपना ध्यान अपनी मां से हटा लिया और बाहर देखने लगी। याद रखिएगा दोस्तों, इनसाइड यानी जब मम्मी की ओर देख रहे थे कवित्री तो उनके मन में, दिल में दुख पहुंच रहा था उनके मम्मी की स्थिति को देखकर, इसलिए पोएट क्या किया दोस्तों, अपना जो ध्यान है दोस्तों वो हटा लिया अपने मम्मी की ओर से और बाहर की दुनिया की तरफ देखने लगी, ठीक है। Point number next point eight number point देख सकते हैं दोस्तों क्या लिखा हुआ है, the world outside is full of life and activity. क्या लिखा हुआ दोस्तों, the world outside is full of life and activity, बाहर का संसार जीवन और गतिविधियों से भरा हुआ है, ठीक है। जब तक वो अंदर देख रही थी, अपने मम्मी की ओर दिख रही थी दोस्तों, तो कोई लाइफ नजर नहीं आ रहा था, ठीक है, और टेंशन में पड़ गई थी, अंदर ही अंदर उस, उनको पीड़ा हो रहा था, दुख पहुंच रहा था, ठीक है। इसलिए अपने मम्मी से नजर हटाकर आउटसाइड की ओर देखी तो आउटसाइड में पूरा संसार लग रहा है कि हाँ यहीं पर लाइफ है और फुल ऑफ एक्टिविटीज है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट की ओर बढ़ते हैं। पॉइंट नंबर नाइन देख सकते हैं क्या लिखा हुआ, the trees seem running past. जैसे ही खिड़की से देखता है ना दोस्तों, तो जो पेड़ जो है दोस्तों वो पीछे दौड़ते हुए प्रतीत होते हैं, ठीक है। जैसे गाड़ी जैसे ही आगे की ओर बढ़ता है ना दोस्तों, तो पेड़ क्या करता है दोस्तों, पीछे की ओर पीछे की ओर भागते हुए नजर आते। इस प्रक्रिया का नाम है दोस्तों स्प्रिंटिंग। क्या दोस्तों याद रखिएगा, स्प्रिंटिंग, ठीक है। स्प्रिंटिंग मींस दोस्तों रेसिंग, याद रखिएगा, रेसिंग फास्ट यानी तेजी से दौड़ते हुए, याद कीजिएगा। जैसे जैसे कार में आप लोग बैठेंगे और साइड विंडो में देखिएगा तो पेड़ जो है दोस्तों वो लगेगा पीछे की ओर तेजी से क्या हो रहा, पार हो रहे हैं, ठीक है, दौड़ रहे हैं, ठीक है। चलिए आगे की ओर बढ़ते पॉइंट नंबर टेन देख सकते हैं क्या लिखा हुआ है, and the children seem to be enjoying while coming out of their homes, और बच्चे अपने घरों से बाहर निकलते हुए एंजॉय करते दिख रहे हैं, ठीक है। देखिए दो चीज देखा किसने, पोएट ने। पहला देखा स्प्रिंटिंग ट्रीज, ठीक है, पीछे की ओर तेजी से भागते हुए पेड़ों को, ठीक है, वो चीज भी देखकर पोएट को अच्छा लगा। और दूसरा चीज देख रहा है बच्चे झूमते हुए, खेलते हुए, प्रसन्न से घर से बाहर निकल रहे दौड़ते हुए, ठीक है। ये चीज को देखकर कहीं ना कहीं आउटसाइड में दिख रहा है कि हाँ आउटसाइड में लाइफ है, और इधर जो अंदर की ओर जब इनसाइड में देख रहा है अपना मम्मी को तो ऐसा प्रतीत हो रहा कि कोई लाइफ ही नहीं है, ठीक है, यानी एक डेड बॉडी नजर आ रहा है, लाश नजर आ रहा है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट की ओर बढ़ते हैं, पॉइंट नंबर इलेवन, ठीक है, क्योंकि अब तो पोएट अपनी मम्मी के साथ कहां पहुंच गया दोस्तों, याद रखिएगा एयरपोर्ट पहुंच गई, कोचीन एयरपोर्ट, ठीक है। They have to undergo a security check at the airport, उन्हें एयरपोर्ट पर सुरक्षा जांच से गुजरना पड़ता है दोस्तों, याद रखिएगा। जैसे ही एयरपोर्ट में प्रवेश करता है दोस्तों तो उन्हें सिक्योरिटी चेकअप का सामना करना पड़ता है, ठीक है, सुरक्षा जांच से गुजरना पड़ता है। पॉइंट नंबर 12 देख सकते हैं, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। Standing a few yards away she looks at her mother, ठीक है, कुछ गज की दूरी पर खड़े होकर वह अपनी मां को देखती है, ठीक है। पॉइंट नंबर 13 देख सकते हैं, her face looks faded like the late winter's moon which has lost its shine and strength. ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों, याद रखिएगा। उनका चेहरा देर से जाड़े के चांद की तरह मुरझाया हुआ लगता है जिसने अपनी चमक और ताकत यानी शक्ति खो दी है दोस्तों, याद रखिएगा। इस पॉइंट में से आपसे एमसीक्यू टाइप क्वेश्चंस पूछा जा सकता है और सब्जेक्टिव टाइप भी क्वेश्चंस पूछा जा सकता है, ठीक है। यहां पर जो है दोस्तों पोएट की मम्मी का जो चेहरा है दोस्तों मुरझाया हुआ चांद से तुलना किया गया है, याद रखिएगा, कंपेयर किया गया किनसे दोस्तों, लेट विंटर्स मून से, ठीक है। वाई क्यों किया गया यह भी पूछा जा सकता है। तो दोस्तों याद रखिएगा, जैसे लेट विंटर्स मून में साइन की कमी होती है यानी चमक की कमी होती है और स्ट्रेंथ यानी पावर शक्ति की कमी होती है, उसी तरह उनका मम्मी के चेहरा में भी कोई चमक दिखाई नहीं दे रहा है, कोई स्ट्रेंथ पावर दिखाई नहीं दे रहा, इसीलिए that's why यहां पर कंपेयर किया गया है लेट विंटर्स मून से। यहां पर सब्जेक्टिव क्वेश्चंस भी पूछा जाता है और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस में भी पूछा जाता है कि उनके मम्मी का चेहरा का तुलना कंपेयर किससे किया गया दोस्तों, याद रखिएगा लेट विंटर्स मून से, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट की ओर बढ़ते हैं, पॉइंट नंबर 14 देख सकते हैं, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। The old familiar ache and fear of the childhood return again, ठीक है, पुराना परिचित दर्द यानी जाना पहचाना सा दर्द और बचपन का डर फिर से लौट आता है दोस्तों, याद रखिएगा। ये जो डर है दोस्तों किस चीज का डर है, अपने अम्मा को खोने का डर, ठीक है। जब जब कवित्री अपने मम्मी को छोड़कर जाती है दोस्तों तब तक उनके अंदर एक ही डर आता है कि वापस जब लौटेंगे क्या मेरी मम्मी जीवित मिलेगी। ये डर उनको कहीं ना कहीं सताया जाता है बचपन से, ठीक है। ये जाना पहचाना डर है, जब जब अपने मम्मी को छोड़कर वो जाती है बस यही डर उनका रिटर्न हो जाता है, यही चाइल्डहुड फियर उनके अंदर आ जाता है, याद रखिएगा, ठीक है, अपने अम्मा को खोने का डर, ठीक है, लॉसिंग हर मदर, ये डर जो है दोस्तों कवित्री के मन में बैठ जाता है, ठीक है। और देखिए पॉइंट नंबर 15, ठीक है, क्या लिखा हुआ है, she said see you soon amma and smile and and smile, ठीक है, लेकिन वह सामान्य दिखाई देने के लिए स्वयं को संभालती है दोस्तों, ठीक है, अपने मम्मी के सामने स्वयं को संभालती है और अम्मा को अलविदा कहते समय वह अपने चेहरे पर स्माइल देती है, ठीक है, क्या करती है दोस्तों, स्माइल देती है और अपनी बूढ़ी अम्मा को फिर से मिलने का कामना करती है। और क्या कहती है दोस्तों, सी you soon अम्मा, क्या करती है, सी you soon अम्मा, ये वाला लास्ट वर्ड ये अम्मा से कहती है कि फिर मिलेंगे अम्मा, ठीक है, और स्माइल और स्माइल यानी चेहरा से एक मुस्कान देती है और ये एश्योरेंस देता है लाइफ को कि हाँ आपको मैं फिर से देखने के लिए जरूर आऊंगा, आपसे मिलूंगा, ठीक है, दोनों, ठीक है। यही पोएम का अंत होता दोस्तों। I hope आप लोग को अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर अच्छे से समझ में आ गया तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। और चलिए अब फटाफट एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन देखते हैं, टॉप 15 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 1। देख सकते हैं क्या पूछा गया है, Who is the poet of the poem My Mother at 66? ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सबसे पहले दोस्तों याद रखिएगा जितने भी पोएम्स हैं उनके पोएट का नाम आप याद कर लीजिएगा, क्योंकि सबसे पहला क्वेश्चन वही आएगा कि इस कविता के कवि कौन है, ठीक है। यही क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन 1 में, who is the poet of the poem my mother at 66, यानी my mother at 66 poem यानी कविता के कवि कौन है दोस्तों। Option A is the correct answer, याद रखिएगा कमला दास, याद रखिएगा कमला दास, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 2 जो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Kamala Das was a dash, यानी कमला दास थी एक डैश, क्या थी दोस्तों? ऑप्शन ए बंगाली, या ऑप्शन बी पंजाबी, या ऑप्शन सी केरलाइट यानी केरल की रहने वाली, या ऑप्शन डी गुजराती। याद रखिएगा दोस्तों option C is the correct answer, Keralite यानी केरल की थी। याद रखिएगा कमला दास समझ के आप लोग बंगाली मत लिखिएगा, ठीक है, ये थी केरल की यानी केरलाइट, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 3 जो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। What is the theme of the poem, कविता का थीम यानी विषय क्या है, ये आपसे पूछा गया दोस्तों। एकदम option A is the correct answer, death and decay is a truth, मृत्यु और क्षय एक सच्चाई है दोस्तों, याद रखिएगा मृत्यु एक सच है दोस्तों, ठीक है। इसका सामना एक ना एक दिन हर किसी को करना एकदम पड़ेगा दोस्तों, ठीक है। ये मान लीजिए मृत्यु और क्षय एक सच्चाई है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 4 देख सकते हैं क्या पूछा गया है, Whose house the poet was living, कवि किसके घर से जा रहा था। मैंने बताया था दोस्तों पेरेंट्स होम से निकला था गाड़ी लेके और कहां जा रहा था दोस्तों, कोचिन एयरपोर्ट की ओर, यही ना बताया था मैंने। तो यहां पर क्वेश्चन पूछा गया कवि किसके घर से जा रहा था, तो पेरेंट्स होम से, याद रखिएगा, यानी अपने माता पिता के घर से। Option C is the correct answer दोस्तों, हर पेरेंट्स होम, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते, क्वेश्चन नंबर 5 देख सकते हैं क्या है दोस्तों question, the poet Kamala Das was driving from her dash, कवित्री कमला दास कहां से गाड़ी चला रही थी, ये आपसे पूछा गया दोस्तों। मैंने अभी बताया कहां से दोस्तों, अपने माता पिता के घर से, यानी option A is the correct answer, parents home, यानी माता पिता के घर से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 6 देख सकते हैं, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आइए बहुत बार आया भी है दोस्तों, याद रखिएगा ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Where was the poet driving to, और जब भी लास्ट में टू लगा रहता है तो याद रखिएगा, आप लोग भी लिखते हैं ना I am going to school, मैं स्कूल जा रहा हूं, यानी कहां जा रही ये आपसे पूछा गया है। जब भी लास्ट में टू मिलेगा ना दोस्तों, याद रखिएगा कहां की ओर जा रहा है, ठीक है। जैसे आप लोग ट्रांसलेशन करते हैं I am going to school, मैं स्कूल जा रही हूं, इसी तरह यहां पर क्वेश्चन पूछा गया कि कवित्री कहां जा रही है, ठीक है। तो एकदम सही सोचिए दोस्तों, कोचिन एयरपोर्ट, ठीक है, यानी option B is the correct answer, Cochin airport की ओर जा रही है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते, क्वेश्चन नंबर 7 देख सकते क्या पूछा गया है।
Who was sitting beside the poet? कवित्री के पास कौन बैठी थी? बताया था ना दोस्तों, कवित्री के बगल में कौन बैठी हुई थी? उनकी अम्मा, यानी option B is the correct answer, her mother, यानी उनकी अम्मा यानी उनकी मां। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, What is the poet's childhood fear? कवित्री का बचपन का डर क्या है दोस्तों? यहां डर पूछा गया, बचपन का प्यार नहीं पूछा गया, ठीक है। Option A is the correct answer दोस्तों, लॉसिंग हर मदर फॉरएवर, यानी अपने मां को हमेशा के लिए खोना, ये उनका बचपन का डर था दोस्तों, याद रखिएगा। जो जो बार अपनी मम्मी को छोड़कर वह बाहर जा रही थी, बस यही डर उनको सताया जा रहा था, यानी अपने मम्मी को, अपने अम्मा को खोने का डर, यही उनका डर था, ठीक है, बचपन का डर था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते, क्वेश्चन नंबर 9 जो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, Why was mother's face pale, यानी मां का चेहरा क्यों पीला पड़ गया था दोस्तों? आप सभी जानते हैं जब जब एज बढ़ता है दोस्तों चेहरों पर झुर्री आना स्टार्ट हो जाता है, चेहरा पीला पड़ जाता है, ठीक है, यानी option A is the correct answer दोस्तों, ड्यू टू हर एज, उनके बढ़ती उम्र के कारण, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 10 जो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, When the poet looked at her mother again, she felt a pang of dash, ठीक है, जब कवित्री ने फिर से अपनी मां की ओर देखा तो उसे एक दर्द महसूस हुआ। वो दर्द क्या था दोस्तों? उनका जाना पहचाना दर्द, ठीक है, याद रखिएगा। Option A is the correct answer, her familiar ache. Familiar ache मतलब दोस्तों फैमिलियर मींस जाना पहचाना डर, जिससे वो परिचित थी, ठीक है, वही डर उन्हें महसूस होता है दोस्तों। Option A is the correct answer, her familiar ache. चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर क्वेश्चन नंबर 11 जो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, आपके एग्जाम में 100% छपने लायक क्वेश्चन है दोस्तों, ठीक है। The poet compared her mother to dash, कवित्री ने अपनी मां की तुलना किससे की है? ये मैंने आपको अच्छे से समझाया था। कवित्री ने अपनी मां की तुलना किससे की थी दोस्तों? लेट विंटर्स मून से। Option B is the correct answer, late winter's moon. क्यों किया गया था दोस्तों, याद है आप लोगों को अच्छे से, क्योंकि लेट विंटर्स मून अपना स्ट्रेंथ, अपना साइन खो देता है दोस्तों, जिस तरह उनके मम्मी का चेहरा का साइन एकदम कंप्लीटली खो गया है, ठीक है, इसीलिए उनके मम्मी का तुलना किससे किया गया है? लेट विंटर्स मून से, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर क्वेश्चन नंबर 12 देख सकते हैं, क्वेश्चन क्या है, Why did the poet compare her mother's face to a late winter's moon? आ गया ना दोस्तों ये क्वेश्चन, क्यों उनके मम्मी का चेहरा का तुलना शीतकाल के चांद से किया गया है? ये क्वेश्चन आपसे पूछ दिया, क्यों किया गया बताइए। ऑप्शन ए डल फेस के कारण यानी सुस्त चेहरा के कारण, option B pale and colourless face, ठीक है, यानी पीला और रंगहीन चेहरा के कारण, option C old age of poet's mother, कवित्री की मां की वृद्धावस्था के कारण, या option D all of these, इनमें से सभी। तो एकदम याद रखिए दोस्तों, option D is the correct answer, all of these, इनमें से सभी, ठीक है। उनका मम्मी का चेहरा डल फेस भी हो गया, पेल भी यानी पीला भी पड़ गया, कलरलेस भी हो गया है, ठीक है, और ओल्ड एज के कारण भी ऐसा होता है, यानी ऑप्शन तीनों का तीनों सही है, यानी option D is the correct answer, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर क्वेश्चन नंबर 13, क्वेश्चन क्या है दोस्तों, What does the poet notice outside the car, ठीक है, कार के बाहर कवित्री क्या देखती है? मैंने बताया था दोस्तों, दो चीज देखी है। क्या दोस्तों? दो चीज देखी है, ये आपसे पूछ दिया, ठीक है। Option A is the correct answer, sprinting trees and running children. याद रखिए दोस्तों, पीछे की ओर तेजी से भागते हुए पेड़ों को देखी है और बच्चों को देखी है खेलते हुए, ठीक है, दौड़ते हुए, ठीक है। यानी option A is the correct answer, sprinting trees and running children, ठीक है। आप लोगों से एक प्रश्न है दोस्तों, कवित्री की मम्मी का एज कितना हो रहा है, ठीक है, इस पोएम के अकॉर्डिंग कवित्री की मम्मी का एज कितना हो रहा है? छियासठ साल यानी 66 इयर्स, 67 इयर्स, 68 इयर्स या 69 इयर्स। आप लोग कमेंट में जरूर बताइए, ठीक है। तब तक के लिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर क्वेश्चन नंबर 14 जो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या है दोस्तों? What were the words she used while parting from her mother. Question फिर से सुनिए, what were the words she used while parting from her mother. अपनी मां से बिछड़ते समय यानी पार्टिंग करते समय उसने किन शब्दों का इस्तेमाल किया था? याद रखिए दोस्तों, जब गुड बाय करने का टाइम आ गया था, जब बिछड़ने के टाइम आ गया था, तो कवित्री अपने मां से क्या कहती है ये आपसे पूछा गया दोस्तों। यानी एकदम सही सोचिए दोस्तों, option D is the correct answer, see you soon अम्मा। क्या बोली थी दोस्तों? सी यू सून अम्मा, ठीक है। चलिए आज का लास्ट और अंतिम क्वेश्चन देख सकते हैं, क्वेश्चन नंबर 15 जो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। क्वेश्चन क्या है? What was the expression of the poet's face while parting from her mother. अपनी मां से बिछड़ते समय कवि के चेहरे पर क्या भाव थे दोस्तों? ठीक है, एकदम सही सोचिए दोस्तों, स्माइल वाला चेहरा था, ठीक है। अब अंदर से तो कवित्री दुखी थी, ठीक है, लेकिन मम्मी को कैसा एक्सप्रेशन दिया दोस्तों? फिर से याद रखिएगा, स्माइल दिया गया, ठीक है, एक मुस्कुराहट दिया गया, ठीक है, ताकि उनके मम्मी को एक एश्योरेंस मिल सके, ठीक है, कि हाँ फिर से मिलेंगे, ठीक है। तो यानी कवित्री ने कौन सा एक्सप्रेशन दिखाया दोस्तों? एकदम सही सोचिए, option B is the correct answer, smiling, ठीक है, मुस्कुराता हुआ चेहरा दिखाया कवित्री ने अपनी मम्मी को, ठीक है। तो आशा करते हैं दोस्तों आज का ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया। अगर ये वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी तो प्लीज इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा दोस्तों के बीच शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करें। और कितने स्टूडेंट्स चाहते हैं कि मैं इस संडे लाइव आऊं आप लोगों के लिए टेस्ट लेने, ठीक है, कमेंट में जरूर बताइएगा। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, जय हिंद, वंदे मातरम।